हेलो जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, केम छो, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं आपकी अपनी प्यारी सी Mamta Sachdeva, एक बार फिर से आप सबके साथ में, and I am very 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 happy to share this with you which you already know कि मैं अब अपने फेसबुक के ऊपर भी अपनी ढेरों सारी वीडियोस डाल रही हूँ। सब लोगों ने कंप्लेन की आप यूट्यूब से गायब हो गए हो, क्योंकि मैं अपने टिकटॉक पे थोड़ा फोकस कर रही थी और टिकटॉक इंडिया में नहीं चल रहा। And let me tell you happily, मेरे 1.5 मिलियन फॉलोअर्स ऑर्गेनिक हो चुके हैं ऑन द टिकटॉक, और टिकटॉक यूएई में, दुबई में बहुत चलता है, तो मेरे लिए उसको as a social media platform एक लेवल पे लाना बहुत ज़रूरी था। तो मेरा सारा फोकस जो चल रहा था उसी पे चल रहा था, लेकिन उस पर हमारी इतनी प्यारी प्यारी वीडियोस पड़ी हुई थी जिसको उठा के हम फेसबुक पे ला सकते थे, लेकिन लाने का मेरे पास टाइम नहीं था। तो हमने अब वो वीडियोस आपके लिए मेरे Facebook page TravelwithMamta के ऊपर लोड करनी शुरू कर दी हैं। अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया है तो उसको चेक कर लीजिएगा। अच्छा, उन वीडियोस को हम अभी चेक कर रहे थे और उनके ऊपर ढेरों सारे कमेंट्स हमें आ रहे हैं, और कल से लेकर आज तक हमारे करीबन 116 के थे और आज हो गए हैं 125 के फॉलोअर्स। मतलब लोगों का प्यार ऑलरेडी आना शुरू हो गया है हमें। लेकिन उसमें एक कमेंट है जो बार बार हाईलाइट हो रहा है, और उस कमेंट में ये लिखा हुआ है कि आपने जॉब क्यों छोड़ दी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैंने इस टॉपिक के ऊपर पहले भी हज़ारों दफ़ा वीडियो बनाई है, और ज़्यादा इसलिए नहीं बोलती हूँ क्योंकि एक इंसान हूँ, कभी इमोशनल भी हो जाती हूँ बात करते करते, तो फिर भी दिल किया कि चलो एक बार फिर सही, लोग जानना चाहते हैं तो बता देती हूँ कि जॉब कोई खुशी से नहीं छोड़ता। जॉब इंसान की या तो जाती है या उसको निकाला जाता है, या कोई ऐसे सर्कमस्टेंसेस होते हैं कि उसको अपनी जो दिल के सबसे you know करीब जो एक जॉब थी उसको छोड़ना पड़ गया। तो मेरी जॉब भी थी फ़्लाइट्स में, मैं सारा फ्लाइंग का कंटेंट बनाती थी, एयरपोर्ट्स का कंटेंट बनाती थी, घूमने फिरने का कंटेंट बनाती थी, और ऑल ऑफ सडन मेरी नौकरी गई कोरोना के चलते। मेरी कंपनी से मुझे ईमेल आया कि हमें आपकी और और भी बहुत सारे एम्प्लॉयज़ जिनकी ज़रूरत अभी नहीं है क्योंकि हमारी फ़्लाइट्स कोरोना काल में इधर उधर नहीं जा रही हैं, जिसकी वजह से हम लोग अभी आप लोगों को रिटेन नहीं कर सकते, जिनमें से एक मैं भी थी। और मेरे साथ और भी ज़्यादा बुरा हुआ क्योंकि उस टाइम जब मुझे ईमेल आया, मैं कोरोना, मुझे कोरोना हुआ हुआ था, मैं इंडिया में स्टक थी, मैं अपने घर पे भी नहीं थी यहाँ यूएई में। और जब वो ईमेल आया मैं बेहद बीमार थी, और मतलब होता है ना एक इंसान पहले ही मौत से लड़ रहा होता है और ऑल ऑफ सडन ईमेल आ जाती है कि जॉब भी चली गई है। तो मैं वो डबल डिप में से मतलब निकली हूँ अपने पिछले ढाई तीन साल, और अब कहीं जाके थोड़ा सा मैं संभली हूँ। So that is the reason कि नंबर वन मेरी जॉब गई तो कंटेंट सारा मेरा फ्लाइट्स का, घूमने फिरने का, दूसरी कंट्रीज़ का था। कोरोना के टाइम में फ्रीडम नहीं थी, वीडियोस बनाने बंद कर दिए। सेकंड रीज़न था दुबई शिफ्ट होने के बाद मैंने टिकटॉक पे थोड़ा फोकस करा क्योंकि टिकटॉक यूएई में ज़्यादा चलता था और मुझे एज एन इन्फ्लुएंसर अपने आप को एक लेवल पे लाना था तो मैंने सारे का सारा फोकस इधर कर दिया था। एंड थर्ड uh, चीज़ ये थी कि मुझे अपनी हेल्थ को भी थोड़ा देखना था। मैं बहुत ज़्यादा बीमारियों से पिछले ढाई तीन साल लड़ चुकी हूँ। तो जो लोग भी इस टॉपिक के ऊपर हमेशा बात करते हैं कि जॉब आपने क्यों छोड़ दी, क्योंकि ये जॉब आपको बहुत प्यारी थी, पैशनेट थी मैं इस जॉब के बारे में, मेरा पहला प्यार <laughs> मतलब मेरी ज़िंदगी, सब कुछ है मेरी जॉब। आज भी मैं मेरी फ़ोटोज़ देखती हूँ जो फ़्लाइट्स की तो मेरी आंखों में पानी आ जाता है। But yes this is the truth कि कभी कभी ज़िंदगी में ऊपर वाले ने आपके लिए कुछ नया प्लान किया होता है तो मेरे लिए भी कुछ प्लान किया होगा। तो मेरी भी नौकरी गई थी, मैंने खुशी से बिल्कुल नौकरी नहीं छोड़ी, लेकिन हाँ कुछ टाइम तक उस दुख को मैंने अपने दिल में ज़रूर रखा, परेशान रही। यस ये भी एक्सेप्ट करती हूँ कि डिप्रेशन से निकली और यस ये भी एक्सेप्ट करती हूँ कि आज उस चीज़ से निकल के एक इन्फ्लुएंसर, एक एस्टेब्लिश्ड इन्फ्लुएंसर या कहें कंटेंट क्रिएटर बनने तक की जर्नी भी मेरी आ, कोई कम मतलब दर्द से भरी नहीं है। आज ही मैं किसी को अपनी एक स्टोरी बता रही थी कि जब मैं दुबई में अपने आप को लोगों को एज एन इन्फ्लुएंसर बताती थी, क्योंकि यूट्यूब पे तो मेरा ठीक ठाक नाम था, लेकिन यूट्यूब पे लोग वीडियोस नहीं बनवाते थे इन्फ्लुएंसर से। तो कई बार अगर ब्रांड्स ने किसी ने बुलाना तो वो लोगों के पास डील पता क्या होती थी कुछ लोगों के लिए, पचास दिरहम का खाना तक वो सिर्फ ऑफर करते थे कई लोगों को आके वीडियो बनाने के लिए। एंड मैंने वो भी किया है स्टार्टिंग में। मैंने पचास मिनट ड्राइव करके एक पचास दिरहम के बर्गर के लिए, बर्गर और फ्राइज़ के लिए मैंने एक घंटा जाते जाने की ड्राइव की है, एक घंटे आने की ड्राइव की है। और मैंने वहाँ जाके नोटिस किया कि वो बर्गर वेजिटेरियन भी नहीं, वो बर्गर बीफ था। और मैंने वहाँ की मैनेजर को बोला कि क्या आप इसको चेंज करके वेज बर्गर दे सकती हैं, तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, हमारे पास तो सिर्फ बीफ और चिकन के बर्गर ही हैं। तो मैं फिर भी, क्योंकि मुझे अपना नाम बनाना था एज एन इन्फ्लुएंसर, या मुझे आगे बढ़ना था, इसी फील्ड में ग्रो करना था, क्योंकि मेरी जॉब जा चुकी थी, मेरे पास कोई ऑप्शन था नहीं, तो मैंने वो डील भी उनकी एक्सेप्ट की कि मैंने उनकी वीडियो बनाई, उनके लिए स्टोरीज़ बनाई और मैंने खाना वो खाया भी नहीं और मैं वैसे के वैसे अपने घर वापस आई करीबन चार घंटे के बाद। तो वो जर्नी चाहे ये जर्नी, मुझे दोनों जर्नीज़ ने एक चीज़ सिखाई है कि ज़िंदगी में एक चीज़ कभी नहीं करनी, वो होता है गिव अप करना। आज भी मैं सारा सारा दिन काम करती हूँ, सारी सारी रात भी कभी ज़रूरत पड़ती है तो काम करती हूँ, बस गिव अप नहीं करती। और आपको बताने के लिए मेरे पास दो या तीन न्यूज़ हैं, लेकिन it's too early to share everything at once, क्योंकि कहते हैं ना अपने मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं बनना चाहती मैं। महज बस इतना कह सकती हूँ कि आज as an influencer, as a TikToker, as a YouTuber या content creator, touch wood with the grace of God, मेरा ठीक ठाक नाम है मार्केट में और बहुत सारे ब्रांड्स मेरे साथ काम करते हैं जिनके मार्केटिंग के बारे में मैं उनको सजेस्ट करती हूँ कि उनको किससे मार्केटिंग करवानी चाहिए, किस तरह की मार्केटिंग करवानी चाहिए। और जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स मेरे शेयर करने के बाद अगर उनका बिजनेस बढ़ता है तो it's a great news for me कि I am on the right path. मैं सिर्फ एक इन्फ्लुएंसर नहीं हूँ, उसके अलावा भी बहुत सारे मेरे काम हैं। मार्केटिंग के दायरे के अंदर ही मैंने अपने आप को काफ़ी इसमें ट्रेन किया, आ, कैसे लोगों के सोशल मीडिया पेजेस को उनको हैंडल करना चाहिए, कैसे उनको अपना कंटेंट क्रिएट करना चाहिए, किस तरह से चीज़ों को मूव करना होता है, ये सारी चीज़ें मैं लोगों के लिए करती हूँ, उनको बताती हूँ। ये सारा मेरा काम है और जिसमें ऊपर वाले की दया से आप लोगों की ब्लेसिंग से मुझे सक्सेस मिल रही है। प्लस मेरे कुछ एक चीज़ें और भी हैं जो मैं इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो में कभी ज़रूर बताऊंगी। तो चलिए, बस यही हमारे I think most popular question था कि आपने जॉब छोड़ी क्यों। हर बंदा पूछ रहा है आपने जॉब छोड़ी क्यों। भाई कोई अपनी मर्जी से जॉब नहीं छोड़ता, वो भी इतनी प्यारी जॉब जिसने आपको नाम दिया, काम दिया, इज्जत दी, एक्सपीरियंस दिया, बैठना उठना सिखाया, ज़िंदगी में आपको सब कुछ इस जॉब ने दिया, तो आप उसको क्यों छोड़ोगे। मैं तो कसम से अगर मैं बुढ़ी भी हो जाती तो जब तक कंपनी नहीं बोलती ना कि रिटायरमेंट ले लो, मैं तब तक नहीं छोड़ती। लेकिन वो वक्त ऐसा था, परमात्मा ने मेरे लिए एक दरवाज़ा बंद किया। उस टाइम मुझे लगा कि मेरा सब कुछ ख़त्म हो गया, मैंने डिप्रेशन सहा, सब कुछ सहा, लेकिन आज with the time I'll be honest to you all, आज मुझे लगता है it's good कि मेरी जॉब गई, ताकि मैं बाकी चीज़ों को देख पाई, समझ पाई, सीख पाई और परमात्मा की दया से मैं ऑलरेडी एक नई सक्सेस अपने लिए बना पाई, एक नया मुकाम अपने लिए बना पाई। और आज भी जो मैं कर रही हूँ, आज पूरा मैं क्योंकि सरप्राइज रखना चाहती हूँ, दो चीज़ें मेरे पास बहुत बड़ी न्यूज़ है आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, जो मेरा वादा है in a couple of days आपको सुनने को मिलेगा। I run companies over here, मेरा बैक होम भी कुछ बिजनेस चल रहा है और क्या है एग्जैक्टली वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। बट इतना कह सकती हूँ कि आपकी ममता अभी भी खुश है, आपकी ममता उस नौकरी के जाने के गम से अब निकल चुकी है और अब परमात्मा का शुक्रिया अदा कर रही है कि मेरी नौकरी गई, क्योंकि नौकरी नहीं जाती तो आज मैं ये सारी चीज़ें लाइफ में ना देख रही होती, ना एक्सपीरियंस कर रही होती और ना आप लोगों को और मोटिवेट कर रही होगी होती कि कोई बात नहीं, कुछ चला भी जाता है लाइफ में तो कुछ ना कुछ नया सवेरा बन के आपके सामने आता है। मेरे सामने भी अब हज़ार दरवाजे हैं, मैं किसी दरवाजे को भी चुन सकती हूँ। पहले मेरे पास सिर्फ एक एयरलाइन की जॉब थी, अब मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस मेरे लिए खुल गए हैं। बस खोल के आंखें उन ऑप्शंस को रिकॉग्नाइज करने की, कहते हैं ना परमात्मा एक दरवाज़ा बंद करता है, बहुत सारे दरवाजे आपको देता है, पर रिकॉग्नाइज आपने करना है कि वो दरवाज़ा कहाँ है और कौन सा दरवाज़ा आपने खटखटाना है ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए। मैंने भी वही किया, मेहनत करती गई जज्बे के साथ, सीखती गई, गिव अप नहीं किया, बहानेखोरी नहीं की कि नहीं अब तो बस गई नौकरी तो बैठ जाओ बस रोते धोते रहो चौबीस घंटे, नहीं। बीमारियों से भी लड़ चुकी हूँ, आपको पता है मैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की मरीज़ हूँ, अभी भी मेरी इतनी इतनी दवाइयाँ चलती हैं, बट मैंने उसको अपने पे अब हावी नहीं होने दिया, उन सब चीज़ों को अब मैंने साइड में कर दिया है। अब अपनी लाइफ की अपनी एक नई शुरुआत की है। तो आप सबसे बस एक रिक्वेस्ट है कि मैं जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे हूँ, आप मुझे वहाँ पे कैच कीजिए, मुझे कमेंट्स कीजिए, मुझे अपने, अगर आप मुझे पसंद करते हो तो लाइक्स कीजिए, अगर नहीं करते तो बिल्कुल मत करना, ठीक है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे, उसमें कोई दम लगे तो शेयर कर दीजिएगा, नहीं लगे तो बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है। चलो मुलाकात करते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। मैं Mamta Sachdeva ले रही हूँ आपसे विदा।
मुलाकात होगी बहुत ही जल्द और यूट्यूब पे मेरी कोशिश है कि वीडियो रोज़ आए, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं कुछ सेटअप कर रही हूँ, उसको फिनिश करते करते मुझे अभी महीना चाहिए। And slowly gradually I am gonna increase my videos on YouTube for you all जहाँ पे आपको किस तरह का कंटेंट पसंद आता है, दुबई घूमने का, शॉपिंग का, कोई भी आपका फेवरेट टॉपिक है, आप मुझे लिख के बताओ इस वीडियो के नीचे। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मेरे देसी स्टाइल में वो वीडियोस आप तक ज़रूर पहुँचे। Till then, goodbye. I love you guys all. Have a lovely, lovely day ahead. Bye.